प्रिय छात्रों, आज अपने अध्ययन करेंगे अधिकार शुल्क खाते, रॉयल्टी अकाउंट्स। क्या होता है रॉयल्टी अकाउंट्स, इसके संदर्भ में मैं आपको बतलाना चाहूँगा। अधिकार शुल्क का आशय उस राशि से है जो एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को उसके द्वारा दिए गए कुछ विशेष अधिकारों के बदले में देता है, जैसे कोई पुस्तक प्रकाशित करने का अधिकार, अधिकार पेटेंट वस्तु निर्मित करने का अधिकार, बेचने का अधिकार अथवा कोई खान खोदने का अधिकार। मुख्य रूप से जो बात है वो इसमें समझनी है कि एक व्यक्ति द्वारा किसी दूसरे व्यक्ति को किसी संपत्ति का प्रयोग करने का, विशेष प्रकार की संपत्ति का प्रयोग करने का अधिकार दिया जाए, उसके बदले में जो प्रतिफल दिया जाए, जो धनराशि दी जाए, उसे कहते हैं अधिकार शुल्क। अब ये मैंने आपको बताया इसमें माइंस के संबंध में है या आपकी कॉपीराइट है। तो जैसे माइंस है, खान जिसे कहते हैं खान, माइंस के स्वामी को खनिज पदार्थ निकालने वाले व्यवसायी से मिलने वाली धनराशि, पुस्तक के लेखक को प्रकाशक से मिलने वाली धनराशि, उसे प्रयोग करने से मिलने वाली धनराशि, पेटेंट के स्वामी को उसके प्रयोग करने से मिलने वाली धनराशि आदि सब मिलाकर अधिकार शुल्क यानी कि रॉयल्टी कहलाती है। अब इसके संदर्भ में जो आ, कुछ अपने लेखक हैं उनकी क्या राय है, उनका जैसे जे आर बॉटली बॉय, उन्होंने कहा है अधिकार शुल्क से अभिप्राय उस धनराशि से है जो कि एक व्यक्ति द्वारा दूसरे व्यक्ति को उसके द्वारा दिए गए विशेषाधिकार के प्रतिफल में दे होती है, जैसे एक पुस्तक प्रकाशित करने का अधिकार या एक पेटेंट वस्तु बनाने व बेचने का या खान खोदने का अधिकार। तो विशेष रूप से जो बात समझनी है कि यदि कोई व्यक्ति अपने विशेष अधिकार किसी अन्य व्यक्ति को स्थानांतरित करता है, प्रयोग करने का अधिकार, और उसके बदले में जो राशि लेता है उसे कहते हैं अधिकार शुल्क। अब बात आती है कि अधिकार शुल्क जो है उसकी जो गणना है या कैलकुलेशन किस प्रकार की जाए। अधिकार शुल्क जो रॉयल्टी है उसकी गणना उत्पादन या बिक्री की मात्रा पर आधारित होती है कि कितना उत्पादन किया गया, कितना आ, बिक्री की गई। रॉयल्टी रिलेटिंग टू प्रोडक्शन और सेल्स इन क्वांटिटी।
इसके पश्चात इसके अंतर्गत जो आता है कि खान के संबंध में माइंस में जो आती बात कि यहाँ दो तरह के स्थितियाँ होती हैं, दो पक्षकार होते हैं। प्रथम पक्षकार तो वो जो अपने अधिकार को दूसरे व्यक्ति को निश्चित शुल्क के बदले सौंपता है, वह भूस्वामी या पट्टेदाता, लैंडलॉर्ड या लेसर, यानी कि जिसने अपना अधिकार किसी दूसरे व्यक्ति को एक निश्चित राशि के बदले में प्रयोग करने का अधिकार दिया तो वो कहलाता है लैंडलॉर्ड या हम कहेंगे लेसर। और दूसरा पक्षकार वो होता है जो निश्चित शुल्क के बदले में अधिकार प्रयोग में लेने का अधिकार प्राप्त करता है। एक निश्चित राशि के बदले में वह व्यक्ति उस अधिकार को प्रयोग करने का अधिकार लेगा, उसको कहते हैं हम लेसी पट्टेदार। हमारे जो प्रचलन में अभी वर्तमान में तीन प्रकार के अधिकार शुल्क सर्वाधिक प्रचलन में, एक तो माइनिंग रॉयल्टी, खनन अधिकार, एक है पेटेंट रॉयल्टी, एक है आपके कृति स्वामित्व अधिकार, कॉपीराइट रॉयल्टी। ये प्रैक्टिस में हमारे ज़्यादा है। तो मुख्य रूप से इसमें दो पक्षकार होते हैं, एक लेसर, एक लेसी। यानी कि लेसर को हम कहते हैं लैंडलॉर्ड भी कहते हैं। लेसर जो कि अपने अधिकार को दूसरे व्यक्ति को निश्चित शुल्क के बदले में सौंपता है, वो लैंडलॉर्ड। और जो दूसरा पक्षकार जो इसको लेता है निश्चित शुल्क के बदले में प्रयोग, उसको कहते हैं लेसी। इसे पूर्व भी मैंने बताया। अब इसमें कुछ हमें टर्म्स हैं, उन टर्म्स को समझना होगा। अब बात आती है रॉयल्टी जो है, माइंस के केसेस में जो रॉयल्टी होती है वो रॉयल्टी लेसी जो है वो किस प्रकार पेमेंट करेगा, क्या होता है। तो royalty is always paid on production और sales, depends on the terms and conditions, किस कंडीशंस पे हुई।
रॉयल्टी एक टर्म होती है मिनिमम रेंट। मिनिमम रेंट न्यूनतम किराया, लैंडलॉर्ड और लेसी ये आपस में तय करते हैं कि भाई कितना हमें मिनिमम रेंट देना होगा। इसका तात्पर्य क्या है? विशेष रूप से ये माइनिंग के संबंध में होता है। खान का स्वामी जो लैंडलॉर्ड होता है लेसी से एक समझौता करता है कि वास्तविक अधिकार धनराशि यानी कि एक्चुअल रॉयल्टी जो है धनराशि से कम होने की दशा में लैंडलॉर्ड एक निश्चित धनराशि अवश्य लेगा लेगा। इसी को हम डेड रेंट या मिनिमम रेंट या फिक्स्ड रेंट भी कहते हैं। ऐसी स्थिति में जो व्यवस्थाएँ लागू होती हैं कि लेसी अधिक से अधिक उत्पादन करे, तो minimum rent, minimum rent relating to time और फिक्स, यानी कि मिनिमम रेंट क्या होगा? फिक्स्ड होगा। इसको डेड रेंट भी कहते हैं, फिक्स्ड रेंट भी कहते हैं। इसका तात्पर्य कि ये आपको समझौते की शर्तों के अनुसार न्यूनतम इतनी राशि का भुगतान करना ही होगा। फिर बात आती है शॉर्ट वर्किंग्स। शॉर्ट वर्किंग्स क्या होती है? When minimum rent is greater than actual royalty, यानी कि आपका न्यूनतम किराया एक्चुअल रॉयल्टी से अधिक हो। न्यूनतम किराया कैसे? समझौता ये हुआ कि प्रतिवर्ष मिनिमम रेंट पचास हजार रुपये दे होगा और वास्तविक जो अधिकार शुल्क एक्चुअल रॉयल्टी मान लीजिए चालीस हजार, तो ऐसी स्थिति में दस हजार रुपये हमारी शॉर्ट वर्किंग्स हो गई, कमी हो गई, यानी कि short workings means minimum rent minus actual royalty, और you can say minimum rent is greater than actual royalty is called short workings. ये जो मिनिमम रेंट का प्रावधान किया गया ये इसलिए कि ऐसी स्थिति में जो लेसी है अधिक से अधिक कार्य संपादित करने का, उत्पादन करने का कार्य करे, जिससे कि वो मिनिमम रेंट को तो अर्जित कर पाए, उसके साथ साथ उसको शॉर्ट वर्किंग्स नहीं हो।
अब बात आती है कि short workings, short workings means minimum rent minus actual royalty, और you can say minimum rent is greater than actual royalty. अब जो शॉर्ट वर्किंग्स होती है उसको रिक्यूप करने का अधिकार भी दिया जाता है लैंडलॉर्ड द्वारा शर्तों के अधीन। राइट टू रिक्यूप, जब कभी आपकी एक्सेस वर्किंग होगी, excess working means actual royalty is greater than minimum rent. Actual royalty मान लीजिए अस्सी हज़ार, मिनिमम रेंट था पचास हज़ार, तो ऐसी स्थिति में तीस हज़ार रुपये जो है एक्सेस वर्किंग है। लेकिन गत वर्षों में जो मिनिमम रेंट अधिक था, एक्चुअल रॉयल्टी कम थी, उस स्थिति में आपको शॉर्ट वर्किंग्स हुई थी, वो शॉर्ट वर्किंग्स रिक्यूप करने का आपको अधिकार दिया जाता है। अब ये अधिकार कैसे होगा, ये अलग-अलग शर्तों पे है। कुछ वर्षों में आगामी दो वर्ष या क्या-क्या शर्तें हैं उनका हम अध्ययन आगे करेंगे। वो टर्म्स एंड कंडीशन पे डिपेंड करता है कि कितना हम उसको रिक्यूप करेंगे। इनकी अलग-अलग जो टर्म्स एंड कंडीशन है वो देखेंगे। तो ये रिक्यूप करने का अधिकार भी लैंडलॉर्ड द्वारा लेसी को दिया जाता है। तो शॉर्ट वर्किंग्स, फिर एक्सेस वर्किंग। अब बात आती है कि इसमें ये जो शॉर्ट वर्किंग रिक्यूप करते हैं वो शॉर्ट वर्किंग शर्तों के अधीन जो टर्म्स एंड कंडीशंस क्वेश्चन में दी जाएगी उसके हिसाब से हम उसको करेंगे। Various types of royalties, royalties कितने प्रकार की होती है? Mining royalties, patent royalty, copyright royalty, oil wells royalty, bricks making royalty, royalties on production और सेल्स, ट्रेडमार्क रॉयल्टीज एटसेट्रा। इस प्रकार ये डिफरेंट टाइप्स की जो है रॉयल्टीज़ होती हैं। अपने जो विशेष रूप से है mining royalty, then patent and copyright royalty. तो रॉयल्टी किसे कहते हैं वो हमने इसका मीनिंग यानी कि अर्थ देखा, किस प्रकार की कितने प्रकार की रॉयल्टी होती है। आ, अब आगे के जो वीडियोस में है हम इसका शेष अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।